राम राम जी मेरी सबने। आज मैं बनाऊंगी आलू की सब्ज़ी और एकदम हलवाई जैसी सब्ज़ी बन के तैयार हो जाएगी आज जी। आप मेरी वीडियो लास्ट तक देखियो और अगर पसंद आवे तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करियो, सब्सक्राइब कर लियो मेरे चैनल ने। तो आज मैंने सबसे पहले आलू उबाले हैं और आलू उबाल के मैंने ठंडे होने रख दिए थे। मेरे आलू ठंडे हो गए हैं तो मैं ये इन्हें मैश कर ली हूँ अच्छे से। और कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई मैंने सबसे पहले मैंने सरसों का तेल डाला है और तेल मेरा गर्म हो गया है। अब इसमें मैंने थोड़ा जीरा डाल लिया है। जीरा डालने के बाद मैंने थोड़ी सी राई डाली है और साबुत धनिया थोड़ा सा कूटा है, हल्का हल्का, और वो कूट के डाला है। इसकी खुशबू बहुत अच्छी आवेगी इसकी, इस तरह साबुत धनिया कूट के डालने से। और चार भाग मैंने मिर्चा के बना के हरी मिर्च काट के डाल ली और लहसुन और अदरक मैंने सलबट्टे पर कूट ली थी और कूट के ने वो डाल ली। अब थोड़ी सी ये ब्राउन हो जाएगी उस टाइम पर मैं इसमें हल्दी डाल दूँगी। तो अब मेरा ये कलर ब्राउन हो गया है इसका, अब मैं हल्दी डाल रही हूँ इसमें। और थोड़ी सी मैंने डाली है एक चम्मच जो राजस्थान वाली मिर्च मैंने ला के रख रखी है और वो पीस के रख रखी है मैंने पहले ही डिब्बे में, तो वो डाली है। और आलू है मैंने जो उबाले थे वो मैश कर लिए थे अच्छे से और अब मैंने इसमें आलू डाल दिए हैं। तो आलू मेरे थोड़े से फ्राई होने के बाद में मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ अब। और अब इन्हें गैस के ऊपर दस मिनट तक मैं अच्छे से पकाऊंगी इन्हें, जब तक ये सारे अच्छे से मिल जाएंगे मसाले। और सूखी मेथी मैं सर्दियाँ में, हर सर्दी में मैं अपनी मेथी ने सुखा के रख लिया करूँ एक डिब्बे में। और कोई भी सब्ज़ी बनाओ उसमें मैं ज़्यादातर आप देखते होगे मेरी वीडियो में मैं मेथी का इस्तेमाल कराया करूँ, सूखी मेथी का, तो इस तो इसकी खुशबू बहुत बढ़िया आवे है। तो ये मैंने इसमें थोड़ा सा आज मसाला डाला है। आज चटपटा खाना मन हो रहा था परिवार का, तो आज थोड़ी सी चटपटी सब्ज़ी बना रही हूँ, नहीं तो मैं मसाले बिल्कुल नहीं डाला करूँ गरम। आज थोड़ी सी चटपटी हलवाई जैसी सब्ज़ी खाना परिवार का मन था तो मैंने थोड़े से इसमें मसाले डाल दिए। और अब ये डाल दिया मैंने इसमें हरा धनिया। और मेरी सब्ज़ी अब बिल्कुल बन के न तैयार हो गई है। अब मैं अपने गैस ने बंद कर रही हूँ और ये देखो कितनी बढ़िया सब्ज़ी बन के न तैयार हुई है। तो देखने में ये देखो कितनी अच्छी लग रही है। कमेंट करके ज़रूर बताइए आपने मेरी बनाई हुई सब्ज़ी किसी लगी।